कि हम जाएंगे ट्रेन के अंदर वो भी टॉय ट्रेन में रूम से निकल गए हम और एक खुछकबरी मिली हमें कि हमारा टिकट कंफॉर्म हो गया है तो तो टाइम बारा दस किये ग्यारा बजरी अभी रेल्वेश रेज हम पहुच गया है अब चलते हैं हमारे फ्लैटफॉर्म पर देखेंगे हम शानदा नजा रहे हैं चलिए नाम है कालका वैसे तो आप बस में भी जा सकते हैं शिमला लेकिन टॉय ट्रेन में जाने का मज़ा ही अलग है स्टेशन में जब आप एंट्री करेंगे तो सामने ही बोर्ड लगाए उपर शिमला जाने का रास्ता आगे पेट पूजा आप देख पा रहे हैं यह हम कुछी देरी में खुद एक्सपीडियंस लेने वाले हैं इस मज़ारे का क्योंकि हमारी ट्रेन आ गई है सामने हैं यह देखिए हैं यह हमारी मालिन कुई लेकिन ट्रेन में चड़ने से पहले तोड़ी से चिप्स और कोल्ड रि गंटे का है यही रास्ता अगर आप बस में या फिर खुद की कार में करते हैं तो सिर्फ तीन गंटे लगते हैं लेकिन जो नजारे इस ट्रेन के ना वो किसी के भी नहीं हैं इसलिए मैं तो यही रेकमेंड करूंगा कि आपको अगर शिमला जाना है तो वाया कालका ही हालो हो गई हमारी टॉय ट्रेन हिमालेयन क्वीन कालका से शिमला जाने तक एक सो तीन टरनल है टोटल जब हम कालका के अंदर थे तब तो मुझे लगाई नहीं था कि हिमाचल में कभी बरफ होगी भी क्योंकि वहां का टेंपरेचर अल्मोस 35 डिग्री था मैंने तो वहीं सो टॉय ट्रेन क्यों कहते हैं लेकिन अगर अनुमान लगाएं तो इसमें सिर्फ पता है आपको चार डब्बे होते हैं और एक डब्बे के अंदर सिर्फ 30 जने बैठ सकते हैं फर्स डीजन तो यह होगा और दूसरा जीजन है कि यह चलती सिर्फ 30 की स्पीड से इसकी टॉप स जननत की सेर करा देते हैं तब ही तो एकदम सारा पैसा वसूल है इसका यह आगया शिमला के रास्ते का सबसे पहला टर्नल यह मैंने आपको पहले भी बताया था कि 103 टर्नल हैं शिमला तक पहुंशने तक के पहला टर्नल ही इतना बड़ा है तो सोची आगे के टर्नल कितने बड़े होंगे ऐसा नहीं कि कालका से सीधा चलते चलते यह शिमला पर ही रुकेगी रास्ते में 5-6 गाउं भी आते हैं और 4-5 स्टेशन भी जहां पर लोग भी रहते हैं काफी अच्छी आबादी है पहला जो स्टेशन आएगा वो आएगा 8-10 किलो मिटर बाद वो यह वा बड़ा स्टेशन भी है इसकी यह स्टोरी थी कि भाडोग जो इसका नाम है ना यह इसलिए पढ़ा था कि ब्रिटिश का एक जो इंजीनियर था वह उसे मिला नहीं पाया तो उसने आत्मत्या कर लिए दर है आत्मत्या करने की वज़े से इसको बाडोग नाम दे दिया उस नाम भारोग था उसे इसी टरनल को बनाने की रिस्पॉंसिलिटी दी गई थी लेकिन वो इस टरनल को बनाने में फेल हो गया तो उसने वहीं पे सुसाइड कर लिया यह टरनल अभी तो बहुत ही ज़ादा जोटा है लेकिन इसे दुनिया का सबसे बड़ा टरनल बनाना था तो कि भारोक कम्प्लीट नहीं कर पाया इसलिए उसने आत्मत्या कर ली खेर ये वाले टनल्स देखिया आप कितने शांदार है और इसने बनाया कैसे गया होगा ये समझ में आज तक नहीं आया जब हम भारोक से करीबन 8 से 10 किलोमेटर और आगे चले ना तो एक बहुत ही दू इनके पास में भी बरफ दिखने लग गई अब तो अब तो हमने सोची लिया था कि बरफ तो हमें किसी भी आलत में मिलेगी ही यहां पे ये मेरी लाइफ का सबसे पहला एक्सपीरियंस था जहां पे मैंने इतनी सारी बरफ एक साथ देखी थी इससे पहले तो सिरफ फ्रीज के अंदर ही देखा करते थे और वहीं से कुचर कुचर के खाते थे लेकिन ऐसी बरफ कभी देखने को नहीं मिली टीवी के अलावा ये था हमारा लास्ट एक सो तीनवा टरनल और अब हम आ गए हैं शिमला जहां के स्टेशन से आप खुदी देख सकता है नजारा कितना मनमो कालका में तो बिलकुल भी सर्दी नहीं लग रही थी जैसे हम शिमला में आए सर्दी इतनी बढ़ गई कि हमें जैकेट्स फिर पैनने पढ़ गए और तो स्टेशन पे भी बरफ दिखने लग गई थी अब तो स्टेशन पहुंचते ही सबसे पहले मन में यही ख्याल आया कि जहां का स्टेशन ही इतना खुबशूरत है वहां का शहर कितना खुबशूरत होगा तो हम निकल गए फटा फट स्टेशन के बार जहां पे बहुत सारे टेक्सी ट्रेवर्स हमारे ओड़े दोड़े पिर गए इसका मतलब है वो जड़ा करने लग गए आपस में आपको लेन पर मगर फिर मन को समझाया कि मेरी कुलफी तो नहीं बनेगी ना इस बरफ के अंदर फाइनली हम पहुच गए हमारी होटल जिसका नाम है होटल बलजी इस रेजेंसी ये तक्रीबन रेल्वे स्टेशन से दो किलोमीटर की दूरी पर है दो दिन के सफर के बाद फाइनली हम पहुच गए हैं शिम्ला शिम्ला में हमारी होटल में कल सुबह में होटल का बार का व्यू दिखाऊंगा रात हो गई लेकिन अभी मैं आपको रूम दिखाता हूँ चलिए यह हमारी की है रूम नंबर है 402 इसको यू दबाते हैं तो यह खुल जाता है अंदेरा लग रहा है आपको लेकिन मैं आपको अंदेरे से अटाऊंगा यह कि इसमें डाल के यह हमारा दो दिन का शांदार रूम चलिए आगे आईए मैं आपको दिखाता हूँ यह है मेरा बैड जिसे मैं ऐसे करके कूदता हूँ कुछ जादा अच्छी तरीके से कूद गया मैं और फिर मुझसे पांच मिन्ट तक तो उठा ही नहीं गया जोग सपाट यह हमारा लॉकर जहां आप अप को सामने का विव क्योंकि पूरे रूम का तूर तो मैं अभी रात को नहीं कर सकता दिखेगा भी नहीं अच्छा यह देखिए सामने भी आपको स्रिफ लाइट सी दिखेंगी यहां तक तो था सिर्फ होटल का सफर अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेर और सब्सक्राइब जरूर करिएगा अगरूर वीडियो रादी जरूर भाइक शेकर यादी जरूर्स